हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए ग्राम पंचायत से सीधी भर्ती प्रक्रिया का ऑफिशियल नोटिफिकेशन लेकर आए हैं। ग्राम पंचायत भर्ती प्रक्रिया 2023 और ये 2023 की सबसे पहले लेटेस्ट वैकेंसीज हैं और इसमें आप कैसे अप्लाई करेंगे वो डिटेल्स आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाएंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ आपकी रखी गई 10th pass. यदि आप 10वीं पास हैं तो इस भर्ती प्रक्रिया में फॉर्म अप्लाई करके नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। और बात की जाए सिलेक्शन की, तो सिलेक्शन बिना परीक्षा यानी किसी प्रकार की एग्जाम आपकी यहाँ नहीं होगी, केवल आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के आधार पर आपकी एक मेरिट बनाई जाएगी और इस मेरिट को यदि आप क्वालिफाई कर रहे हो तो फाइनली आपका जो सिलेक्शन हो जाएगा वो ग्राम पंचायत में हो जाएगा। और इसमें मेल एंड फीमेल दस हज़ार महिला पुरुष दोनों फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो देर किस बात का, ये फॉर्म आप जरूर अप्लाई करें, आपको ग्राम पंचायत में ये फॉर्म मिल जाएगा। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कंप्लीट जानकारी बताएंगे कि कैसे आपको ये फॉर्म अप्लाई करना होगा, कैसे आपका इसमें सिलेक्शन होगा। पंचायती राज विभाग भर्ती प्रक्रिया 2023 ग्राम पंचायतों में global environment facility GEF green green egg project योजना में क्रियान्वयन हेतु ग्राम पंचायतों में इसमें आपको वैकेंसीज कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन की आपको बताई जा रही है। ये आपकी इसमें पोस्ट है और ये पोस्ट आपकी 10th pass के लिए है। यदि आप 10वीं पास हैं तो इस पोस्ट में आप फॉर्म अप्लाई करके नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन की ये पोस्ट है और ये जो पोस्ट है आपकी अस्थायी पोस्ट है, यानी कि आपको अनुबंध के आधार पर लगाया जा रहा है और आपका कार्यकाल बढ़ाया भी जा सकता है। फाइनली ये अनुबंध पर आधारित पोस्ट आपकी रखी गई है। और इसमें फिर आपको बताया गया, यदि बात की जाए पोस्ट डिटेल की, सो सामुदायिक जो संसाधन व्यक्ति है वो आपको यहाँ पोस्ट मिल रही है, यानी कि कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन की आपको ये रिसोर्स पर्सन की ये पोस्ट मिल रही है। और बात की जाए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो नॉर्मली 10th pass है। यदि आप 10वीं पास हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आपको टोटल ऑफ नंबर वैकेंसीज आपको मिलेगी दस हज़ार, यानी कि दस हज़ार के समथिंग वैकेंसीज आपको मिल जाएगी। मैंने पहले भी आपको बताया है कि ये जो वैकेंसीज है ये चरण वाइज निकाली जा रही है, स्टेज वाइज वैकेंसी को कंप्लीट करवाया जा रहा है। फर्स्ट स्टेज है, सेकंड स्टेज है और थर्ड है आपका। इस प्रकार इस वैकेंसी को कंप्लीट करवाया जाएगा। बात की जाए उम्र सीमा की, तो उम्र सीमा इसमें आपकी अधिकतम है forty five years, forty five years, ठीक है फ्रेंड्स। इसी के साथ फ्रेंड्स आपको इस रिक्रूटमेंट के लिए ये फॉर्म भरना होगा। कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन यानी कि जो सीपीआरपी की वैकेंसीज थी इसके लिए ये फॉर्म आपको भरना होगा। सब तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आवेदित ग्राम पंचायत का नाम, जिस ग्राम पंचायत से फॉर्म आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है फ्रेंड्स, उस ग्राम पंचायत का नाम आपको लिखना है। जैसे कि मैं श्योपुर सॉरी यहाँ नया गाँव ग्राम पंचायत से फॉर्म अप्लाई करना चाहता हूँ तो यहाँ मैं नया गाँव लिख दूंगा। और इसके बाद जो हमारा विकास खंड है, जैसे कि विकास खंड है विजयपुर, इस नया गाँव का जो विकास खंड है वो है विजयपुर, और इसके बाद जिला है श्योपुर, ठीक है। ये मैंने डिटेल्स सबमिट कर दी या भर दी। इसके बाद आपको इसमें बताया गया है नेक्स्ट स्टेज ये बताया गया है कि मूल निवास ग्राम पंचायत व ग्राम पंचायत का नाम आपको यहाँ होना चाहिए, यानी कि आप किस ग्राम पंचायत से हैं वो डिटेल्स आपको यहाँ सबमिट करनी होगी। इसके बाद आपको सत्यापन करना होगा, यानी कि आप झूठ तो नहीं बोल रहे हो कि ये आपका ग्राम पंचायत है, तो इसके प्रूफ के तौर पे आपको आधार कार्ड या मतदाता परिचय पत्र की जीरोक्स आपको अटैच करनी होगी फॉर्म के साथ। आवेदन फॉर्म के अतिरिक्त दो पासपोर्ट साइज के फोटो आपको अलग से इस फॉर्म के साथ सेंड करने होंगे, यानी कि डॉक्यूमेंट्स के साथ आप अपनी दो फोटोज़ भी डाल सकते हो।
इसके बाद अभ्यर्थी का नाम हिंदी में और अंग्रेजी में, आपको मातृभाषा हिंदी में भी नाम लिखना है और इंग्लिश में भी आपको यहाँ नाम लिख देना है। पिता का नाम या पति का नाम, जन्मतिथि आपको यहाँ लिखनी है, लिंग महिला पुरुष अन्य। नंबर पॉइंट में पता बताया गया, स्थायी पता है, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका वर्तमान पता है, ये आपको दोनों सबमिट करने हैं। ईमेल आईडी आपको विशेष आप बतानी है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ठीक है फ्रेंड। और इसके बाद आपको इसमें बताया शैक्षणिक योग्यता, तो नॉर्मली आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें 10th pass है। यदि जो अभ्यर्थी 10th pass है वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और यदि आपके पास उच्च एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो वो डिटेल्स भी आप यहाँ सबमिट कर सकते हो। जैसे कि आपने 10th pass कर रखी है, 12th pass कर रखी है, ग्रेजुएशन कर रखी है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है, तो आप अपने परसेंटेज यहाँ लिख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में पदनाम आपको बताया कि कौन सी पोस्ट आपको मिल रही है, तो कम्युनिटी रिसोर्स की आपको वैकेंसीज मिल रही है पर्सन की, और यहाँ 29 वैकेंसीज आपको मिल रही है। और ये जो है आपकी यहाँ 15 ग्राम पंचायतों से, 15 ग्राम पंचायत से यानी कि समथिंग 30 वैकेंसीज आनी थी, लेकिन एक वैकेंसीज कम है, 15 का नोटिफिकेशन आ चुका है। प्रत्येक ग्राम पंचायत का जिलेवार नोटिफिकेशन निकाला जा रहा है, जिलेवार नोटिफिकेशन है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी यहाँ 10th pass है, मैट्रिक यानी कि आपने 10th pass कर रखी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वेतन आपको दस हज़ार रुपये मिलेगा, आपको अपनी ग्राम पंचायत में पार्ट टाइम जॉब मिल जाएगा, आपको सुविधा पे ये नौकरी मिल रही है। आगे चलकर आपको इसमें परमानेंट भी किया जा सकता है यदि यह जो योजना है अच्छे से कार्य करती है गवर्नमेंट की, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट की, और यदि आपको इसमें रेगुलर भी किया जा सकता है। इसके बाद परियोजना की ग्राम पंचायत की ग्रामों को ग्राम का जो निवासी होना अनिवार्य है, यानी कि जिस ग्राम पंचायत से अप्लाई कर रहे हो, जैसे कि मैंने नया गांव से ये फॉर्म अप्लाई किया था, ठीक है, तो उस ग्राम पंचायत का मूल निवासी होना अनिवार्य है। इसी के साथ सामुदायिक विकास कार्यक्रम में कम से कम 1 से 3 वर्ष का कार्य अनुभव यदि आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद स्थानीय भाषा व अंग्रेजी का ज्ञान होना अनिवार्य है, यानी कि आपको नॉर्मली अंग्रेजी के कुछ वर्ड्स आने बहुत ही जरूरी है। स्थानीय भाषा वो भी आपके लिए कंपलसरी है। अच्छा संचार कौशल, अंग्रेजी का लिखित एवं वार्तालाप का बेसिक ज्ञान आपके पास है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन है 10th pass, और ये बेसिक जानकारी जो बेसिक नॉलेज है वो कितना हाई लेवल का है आप देख सकते हो। यदि आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो ये नॉर्मली इन बातों का ध्यान आपको रखना है। और इसके बाद 5 नंबर पॉइंट पे आपको ये बताया गया है कि आयु सीमा 21 से लेकर 45 वर्ष के जो कैंडिडेट है वो अप्लाई कर पाएंगे। इसी के साथ फ्रेंड्स यदि आप ये फॉर्म भरना चाहते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना होगा, सयोपुर, सयोपुर डॉट एन आई सी डॉट इन की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप 17 जनवरी तक ये फॉर्म भर सकते हैं। सॉरी, यहाँ डेट्स हम आपको दोबारा बताएंगे, 27 जनवरी तक, 27 जनवरी तक आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो आप सभी के पास एक सुनहरा मौका है। एमपी के प्रत्येक ग्राम पंचायत यानी कि मध्य प्रदेश के प्रत्येक ग्राम पंचायत से ये भर्ती प्रक्रिया निकलेगी, जिसमें समथिंग 10,000 पोस्ट आपकी रखी गई है, क्योंकि पहले ये न्यूज़ पेपर में आ चुकी है और ये डिटेल्स आपको बताई गई है। तो आप 27 जनवरी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो यदि आप संबंधित ग्राम पंचायतों से बिलोंग करते हैं। जैसे कि ये आपकी ग्राम पंचायतें हैं, ये ग्राम पंचायतों की लिस्ट आ गई है, प्रत्येक ग्राम पंचायत की लिस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी।